Welcome back. देखिए हाइड्रोस्टैटिक्स को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं और एक हम लोग आज यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन देखेंगे। आ, क्या है क्वेश्चन देखो, बोलता है कि एक सिलेंडर है जिसका डायमीटर दो मीटर है, तीन मीटर लॉन्ग है एंड फाइव किलो न्यूटन इसका वेट है। ये सिलेंडर आपको दिख रहा है यहाँ पे। Is acted upon by water on one side and oil on another side. तो देखो इसका एक तरफ जो है ना, जैसा आपको फिगर में दिख रहा है, एक तरफ आप वाटर है, कह सकते हो कि एकदम जस्ट जो हम लोग इसका डायमीटर अगर ले लें तो डायमीटर से पार्ट करके हाफ जो सेमी सर्कल है उसकी तरफ वाटर रखा हुआ है और वाटर का जो फ्री सरफेस है वो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, ये इसका फ्री सरफेस का एग्जाम निशानी होता है, ठीक है, सिंबल है फ्री सरफेस का। और जो ऑयल है तो दूसरे साइड में ऑयल जो है जस्ट एक क्वाड्रेंट को कवर करता है, आप जैसा देख रहे हो, ठीक है। और इसका ये फ्री सरफेस है और इसका जो गहराई है वो वन मीटर है और इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको दे रखा है क्या है, ज़ीरो पॉइंट एट है। तो ये सारा कुछ गिवन है। ये जो सिलेंडर है ना, चूँकि ये थ्री मीटर लॉन्ग है तो सिलेंडर समझ लो आपके इस तरह से आपका सिलेंडर होगा इस तरीके से, राइट। ये आपका पूरा सिलेंड्रिकल शेप है ये जो थ्री मीटर लॉन्ग है, ओके। तो अब आपको यहाँ पे हमको ये बोल रहा है कि इस पूरे सिलेंडर में क्या करना है आपको, the absolute ratio of net magnitude of vertical force to the net magnitude of horizontal force निकालना है। तो एक तो हमको निकालना है वर्टिकल force और फिर हमको क्या निकालना है, हॉरिजॉन्टल force, और इसका हमको एब्सोल्यूट रेशियो पे बात करना है कि उसका एब्सोल्यूट रेशियो क्या होगा। ऑप्शन इज गिवन here, ठीक है। सो देखो एक अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग प्रेशर ऑन कर्व सरफेस या बोलिए थ्रस्ट ऑन कर्व सरफेस पे बात करने वाले हैं। तो वन बाई वन बात करेंगे, बिल्कुल फार्मूला मैंने आपको पहले बताया हुआ है, जस्ट फार्मूला अप्लाई करेंगे और अब काम आपका खत्म हो जाएगा। So first I recall the formula. पहले हम लोग एक बार इसका फार्मूला रिकॉल कर लेते हैं कि क्या फार्मूला था, ठीक है, पूरा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कि हम लोग किस तरीके से इसको देख सकते हैं, ओके। देखो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, चूँकि जब कर्व सरफेस होता है ना, तो कर्व सरफेस में मैंने आपको बताया था कि कर्व सरफेस में क्या होता है, दो तरह का force होता है, एक होता है आपका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, एक होता है मेरा वर्टिकल डायरेक्शन में, ठीक है। तो जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो force होता है उसका फॉर्मूला होता है rho g h bar A P, ये मैंने आपको बताया हुआ है, जहाँ रो डेंसिटी ऑफ फ्लूइड है, g acceleration due to gravity है, h bar distance of centre of gravity of the body है from the free surface, A P projected area कहलाता है, ओके। जबकि वर्टिकल डायरेक्शन में क्या होता है, सिंपली रो जी भी होता है, जिसको हमने बोला था क्या कि सिंपली क्या होता है, weight of weight of super incumbent super incumbent liquid होता है, ठीक है। मतलब कि उस uh, जो है जो भी सरफेस है उसके ऊपर जो भी लिक्विड है अप टू फ्री सरफेस उसका वेट होता है, ठीक है। तो ये रोजी भी इससे हम लोग इसको निकालते हैं, इसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ओके। यहाँ पे आपका रो जो है डेंसिटी ऑफ लिक्विड होगा, g acceleration due to gravity भी क्या होता है, वॉल्यूम होता है of the above curve surface up to the free surface level.
क्लियर है। चलो अब देख लेते हैं कैलकुलेशन यहाँ पे कैसे कैलकुलेशन करने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे आपको गिवन है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है 0.8 है, लेंथ 3 मीटर दिया हुआ है, ठीक है। अब आप फिगर देखो, यहाँ पे फिगर देख के हमको काम करना है, कोई मुश्किल नहीं है, ओके। तो देखते हैं फिगर हम लोग, जब हम लोग तो यहाँ पे जो देखो नेट, नेट आपका वर्टिकल force होगा इज गिवन एज फॉलो, बहुत आसानी से निकलेगा। कैसे निकलेगा देखो, net vertical force is equal to weight of water content in semi circular volume R B P. तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, ठीक है, क्योंकि देखो जो वाटर, अ, जो डिस्प्लेस हुआ है तो वो इसी, अ, आप देख सकते हैं रीजन तक ना, अ, क्योंकि यही जो आपका पूरा रीजन है ये वाटर के तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला अगर हम वॉल्यूम निकाल लेते हैं, अ, ठीक है, चूँकि 1 मीटर इसका, अ, लेंथ भी है सिलेंडर का, तो ये इस ये पार्ट आप निकाल लोगे, weight of water content in semi circular volume R B P, ठीक है, ये निकाल लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा due to vertical force due to this water column, ठीक है। अच्छा, ऑयल कॉलम के लिए निकालना है तो ऑयल का इतना ही सारा पोर्शन है, तो आपको, आपको समझ में आ रहा होगा देखते ही कि एक्चुअली आप सिर्फ अगर इसका निकाल दोगे, ये वाला पोर्शन का, ये वाला पोर्शन का आप निकाल देंगे, राइट, तो ये सारा पोर्शन का हम निकाल देंगे तो क्या आ जाएगा, ये आपका, ये आपका ऑयल वाला कॉलम के लिए की वजह से निकल जाता है, ठीक है ना, ओके। तो क्लियर हो गया है पूरा। तो हम लोग कुछ करना नहीं है, सिंपली हमको इसका वॉल्यूम निकाल लेना है, इसका वॉल्यूम निकाल लेना है, क्योंकि सिंपली वॉल्यूम होता है in case of vertical force, ठीक है। तो अब देखो, तो ये तो ये हो जाएगा, प्लस क्या होगा, प्लस होगा आपका weight of oil content in arc portion O Q P of cylinder. O Q P दिख पा रहा है आपको, this one is O Q P, right, clear है जी। चलिए तो चलो अब निकाल लेते हैं इसको। अच्छा, ये हमको ना फिर लास्ट में इसमें हम इसका जो अपना वेट है सिलेंडर का 25 किलो न्यूटन, उसको हम माइनस भी कर देंगे जब हमको नेट वर्टिकल force निकल जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोनों ये तो लिक्विड कॉलम का हुआ, वाटर का और ऑयल, ऑयल का, और इसका जो अपना वेट है उसको हम लोग को माइनस, माइनस करना पड़ेगा, चूँकि ये भी जो है अंडर ग्रेविटी आपको इसका, इसका वर्टिकल वेट है, ठीक है, इसका वेट है, तो उसको माइनस करेंगे जब भी हमको क्या मिल जाएगा, नेट वर्टिकल force मिल जाता है। चलिए तो अब देखते हैं यहाँ पे बस निकालना है, कुछ करना नहीं है। तो R B P, R B P का अगर हम लोग निकालें volume, weight content in semi circular R B P, तो वो क्या होगा, तो एक तो आप लोगे यहाँ पे डेंसिटी लोगे, ठीक है, डेंसिटी ऑफ वाटर लेंगे यहाँ पे, इंटू, इंटू आपका हो जाएगा जी और हो जाएगा आपका वॉल्यूम भी, तो ये आपका होता है 1000, राइट, जी हो जाएगा 9.8 और वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, तो ये एरिया निकाल लीजिए आप, एरिया ऑफ सेमी सर्कुलर हो जाएगा आपका pi r square by two और इंटू वॉल्यूम, इसको एरिया इंटू जो है लेंथ, तो लेंथ आपका कितना दिया हुआ है, 3 मीटर दिया हुआ है सिलेंडर का ना, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, तो वैल्यू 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 क्या आ जाएगा यहाँ पे, इससे तो मेरा ये किलो न्यूटन में बदल जाएगा, तो इसको हटा दीजिए, तो आपका बच जा रहा है nine point eight into three point one four into radius. Radius यहाँ पे देखोगे तो ये पूरा टू मीटर है, तो रेडियस आपको वन मीटर ही मिलेगा इसके लिए। सो इंटू वन इंटू यहाँ पे थ्री भी है, डिवाइडेड बाई टू। अब इस पूरा को आप सोल्व करोगे ना तो देखो ये आपका आ जाएगा, आ, ये आपका लगभग टेन है, राइट। तो टेन थ्री या thirty, thirty ninety by two about आपका देखो यही आएगा forty six into forty six point two three kilo newton, ठीक है। तो ये तो थाउजेंड तो आप हटा चुके हैं, तो ये किलो न्यूटन में बदल गया, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा forty six point two three kilo newton. इसको आप सोल्व कर लेना इसी तरीके से। अच्छा ये तो हो गया आपका इसका। अब आप इसका निकालोगे oil content in the portion O Q P, तो ओ क्यू पी में निकालते हैं अगर हम लोग, तो देखो नीचे निकाला हुआ है, तो इसका भी आप यहाँ पे निकाल सकते हो, क्या हो जाएगा। तो इसके नीचे हम लोग करेंगे डेंसिटी ऑफ लेंगे oil into G into V, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ ऑयल क्या है, तो डेंसिटी ऑफ ऑयल आपको दे रखा है, ऊपर में हम लोगों को दिया हुआ था ना, कितना था जी, ज़ीरो पॉइंट एट, तो यहाँ पे आपका ज़ीरो पॉइंट एट आ जाएगा इंटू ये नाइन पॉइंट एट आएगा। अच्छा ये देखिएगा तो ये ना जैसे इसका वन होता है आपका वाटर का, ठीक है, अगर हम लोग किलो न्यूटन में बात करें तो वन किलो होता है, ओके, पर मीटर क्यूब, तो इसका भी आपका ज़ीरो पॉइंट एट होता है, तो ये किलो न्यूटन में डायरेक्ट आपको आंसर देगा। तो भी भी क्या हो जाएगा, तो इसका एरिया ले लीजिएगा, तो ये क्वाड्रेंट का एरिया है, so it is pi S pi R square by four, और इसका लेंथ आपका थ्री। इसको आप सोल्व करके देखो, तो यहाँ पे देखो इसको सोल्व करेंगे ना तो ये आपको किलो न्यूटन में आ जाएगा। तो ये वैल्यू आपका आ जाता है zero point eight into nine into pi आपका three point one four, three point one four, right. आ, क्या किया गया है, नाइन नहीं, नाइन पॉइंट एट ना, यस जी इज़ नाइन पॉइंट एट, तो यहाँ पे जी आपका नाइन पॉइंट एट होगा, ठीक से कर लो। तो ज़ीरो पॉइंट एट हो गया डेंसिटी, नाइन पॉइंट एट जी का value, pi three point one four, R आपका फिर अगेन देखो यहाँ पे रेडियस वन मीटर है, सो वन ही होगा, डिवाइडेड बाई फोर और इंटू थ्री। इस पूरे को सोल्व करेंगे तो अगेन देखिएगा आप यहाँ पे, तो आपका आपका ये तो आपका दस है, ठीक है, तो दस कह सकते हो या तीस हो जाएगा, और नाइन्टी, नाइन्टी बाई फोर और फिर ज़ीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा one point eighteen point four nine आएगा समथिंग। बात फॉलो कर रहे हैं ना आप, इसको करके देख लीजिएगा, तो ये किलो न्यूटन में आ जाता है मेरा, क्लियर है। तो दोनों का वेट निकल गया। अब हमको इसमें क्या करना है, इसमें नेट वेट जो है माइनस कर देना है। सो फाइनली जो वर्टिकल force है वो इन दोनों का सम माइनस सेल्फ वेट, तो इसको करोगे तो ये आ जाता है, ठीक है। अब देखो हॉरिजॉन्टल force कैसे निकालेंगे, तो हॉरिजॉन्टल force निकालने का तरीका आपको पता है क्या होता है, फॉर्मूला होता है। अगर वाटर कॉलम की वजह से निकालेंगे तो rho G H one bar A P, ठीक है। यहाँ पे रो डेंसिटी ऑफ वाटर है, G acceleration due to gravity है, ये आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी का डेप्थ है बिलो द फ्री सरफेस, और ए पी जो है आपका प्रोजेक्टेड एरिया है, वर्टिकल प्रोजेक्टेड एरिया।
तो यहाँ पे देखिएगा रो, तो रो अगेन हम लोग लेंगे, जैसे मान लो अगर हमको किलो न्यूटन में लेना है तो वन के जी पर मीटर क्यूब लेंगे, ठीक है। डायरेक्ट वन के जी लिखिएगा तो आपको किलो न्यूटन में मिल जाएगा। तो वन के जी पर मीटर क्यूब ये आपका हो गया डेंसिटी, ठीक है। फिर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपका 9.8 हो गया इंटू, अब देखो जो depth of centre of gravity है बिलो द फ्री सरफेस दोनों के लिए, इसके लिए देखोगे आप ना, तो इसके लिए देखो ये एच वन बार है, फ्री सरफेस ये हो गया आपका, ठीक है। तो यहाँ से एच वन बार है, ये वन मीटर है और ये भी वन मीटर होगा क्योंकि सेंटर से ये लाइन है, तो एच वन बार का वैल्यू क्या आ जा रहा है, टू मीटर आ जा रहा है। इसी तरीके से इधर देखोगे एच टू बार, तो यही क्योंकि आपका फ्री सरफेस है तो इसके लिए तो जस्ट ये वन मीटर ही रहेगा। तो एच वन और एच टू आपका वन मीटर होगा, राइट। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे हम लोग डाल देंगे ये वन प्लस वन टू हो गया। और प्रोजेक्टेड एरिया, तो प्रोजेक्टेड एरिया जो है वो आपका क्या होगा, सिंपली एक रेक्टेंगल होगा, क्योंकि देखो सिलेंडर आपका इस तरीके से है, ठीक है। ये आपका सिलेंड्रिकल फेस है, ओके, अच्छे से देख लेंगे तो। और जो वाटर के तरफ है तो वाटर के तरफ पूरा ये टू, इधर आपका टू मीटर है, ठीक है, और इधर आपका कितना है, इधर आपका है थ्री मीटर, तो टू इंटू थ्री ये वर्टिकल जो प्रोजेक्टेड एरिया आएगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल वो दो इंटू तीन आएगा, ठीक है। तो ये अब इसको आप सोल्व कर लो तो दो तिया यहाँ पे आप देख सकते हो क्या हो जाएगा नाइन पॉइंट एट फिर टू और इंटू सिक्स, इसको पूरा हम सोल्व करेंगे तो आपका देख सकते हो अबाउट कितना आ जाता है आपका one one seven into seven two kilo newton में आएगा, ये आप देख लेना, ठीक है, ये एग्जैक्टली यही वैल्यू आएगा। इसी तरीके से जब आप ऑयल वाला निकालोगे तो सेम चीज़ है, मैंने आपको बता दिया, इसमें आपको 0.8 लेना है, 0.8 के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है। जी का वैल्यू 9.81 ले लेंगे। एच टू आपका देखो, एच टू जैसा मैंने आपको दिखाया था, एच टू कितना है जी इसके लिए, अच्छा हाँ एच टू यही है ना, वन मीटर का हाफ होगा, सॉरी ये वन मीटर तो पूरा है, तो इसका हाफ होगा कितना होगा 0.5 मीटर, तो एच टू हमारा 0.5 मीटर आ जा रहा है, सो इट इज़ 0.5। और इधर देखेंगे अगर हम लोग ऑयल की तरफ, तो ऑयल की तरफ चूँकि ये वन ही मीटर है, ओके ये वन मीटर है, एक ही क्वाड्रेंट में है, तो आपका इधर जो वर्टिकल वाल बनेगा तो ये आपका थ्री मीटर लॉन्ग हो जाएगा, ये आपका वन मीटर, तो रेक्टेंगुलर वाल लेंगे तो वन इंटू थ्री लेंगे, ठीक है। इसको सोल्व करिए तो ये आ जाएगा। तो टोटल जो हॉरिजॉन्टल force आ जा रहा है वो क्या आ जा रहा है, तो वाटर का देखो उस तरफ है, वाटर का उस तरफ है और ऑयल का इस तरफ है, ठीक है। तो वाटर वाले में हम लोग क्या करेंगे, ऑयल वाला को माइनस कर देंगे, तो ये निकल गया आपका नेट हॉरिजॉन्टल force, राइट। ये पूरा काम हो गया। अब रेशियो पूछा था तो रेशियो देखो, इन दोनों का रेशियो निकाल लेना तो ये आता है, तो ज़्यादा कैलकुलेटिव है थोड़ा, तो इस तरह का क्वेश्चन एमसीक्यू में तो बहुत कम चांसेस है, बट इसमें चूँकि एक, एक कॉन्सेप्ट है तो इसलिए मैंने आपको क्वेश्चन बता दिया कि अगर आपको कभी वर्टिकल force निकालना है, हॉरिजॉन्टल force निकालना है, तो आप फार्मूला वाइज कैसे उसको यूज़ करोगे, ये मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, राइट। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन आपका 0.375, तो कुछ बड़े एग्जाम में इस तरह का आ जाता है, ठीक है। और अगर ऐसे ही आ जाता है तो आपको उसको फिर स्किप ही करना है, वही ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ऑप्शन आपका 0.375 फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, बट इतना बड़ा क्वेश्चन हम एग्जाम में तो नहीं हिट करेंगे, क्योंकि हम लोगों को अगर mathematical physics की बात करें तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस रहेंगे, और ओवरऑल मैथ की बात करें झारखंड में, ठीक है, पीजीटी की, तो उसमें आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन आएगा। तो हम तो mathematical physics के इस तरह के क्वेश्चन को उसमें हम लोग प्रायोरिटी नहीं देंगे, क्योंकि प्योर मैथमेटिक्स भी है, calculus है, लीनियर है, एब्स्ट्रैक्ट है, calculus है जो कि काफ़ी जल्दी बनता है, ग्राफ थ्योरी है, ज्योमेट्री है, तो उनको प्रीफरेंस दिया जाएगा। तो इसी तरीके से स्ट्रेटजी प्लान करेंगे। इस तरह के बड़े क्वेश्चन का एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको दिखा दिया, तो I hope आपके लिए फ्रूटफुल था। अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए। अगर आप पूरा कोर्स करना चाहते हो तो आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। Thank you very much.